नमस्कार, आप देख रहे हैं DPK NEWS चैनल और मैं आपके साथ Naresh Kumar. DPK NEWS channel की टीम पहुंची है नागौर जिले की मूंडवा नगर पालिका में, जहां वार्ड संख्या 24 में, जहां से प्रत्याशी हैं कांग्रेस के फिरोज जी। इनसे जानेंगे क्या क्या विकास के मुद्दे हैं और किन किन विकास के मुद्दों पर वे चुनाव लड़ रहे हैं। तो सर, पहले तो अपना पूरा परिचय।
नमस्कार, मेरा नाम फिरोज खान है और मैं मारवाड़ मूंडवा की नगर पालिका के वार्ड संख्या चौबीस से चुनाव लड़ रहा हूँ। मेरा मेन मुद्दा यही है कि हमारा मोहल्ला काफ़ी पिछड़ा हुआ है और विकास के क्षेत्र से देखें तो काफ़ी काम हुए हैं कांग्रेस सरकार की तरफ से हमारे यहाँ पे, लेकिन कुछ ऐसे काम हैं जो बाकी है और हमारे जो युवा हैं वो काफ़ी जानकारियों से वंचित रहते हैं। उनको पता नहीं है कि सरकारी क्षेत्र में कौन से काम होने हैं, कौन से नहीं होने, क्या करना है, क्या नहीं करना है। तो उन सबको इस फील्ड में अधिक से अधिक जानकारी देने के लिए मैं इस मैदान में उतरा हूँ। और कॉलेज लाइफ पूरी करने के बाद में मुझे पता चला है कि राजनीति एक ऐसा मुद्दा बन गई है जिसमें भ्रष्टाचार, नेता ऐसे लोग आ गए हैं जिनको जो भ्रष्टाचार करके काफ़ी मतलब अपने समाज को पिछड़ रहे हैं, पिछड़ रहे, पिछड़ने में मतलब कर रहे हैं। और मेरा यही मतलब युवाओं से कहना है कि इस पार्टी को अधिक से अधिक मजबूत बनाएं, लोगों को जागरूक करें, लोगों को बताएं कि इस पार्टी ने क्या-क्या किया है अपने लिए और क्या-क्या करना है। तो
बात करें सर आज शिक्षा की, तो शिक्षा के क्षेत्र में आपका वार्ड में कहाँ तक अग्रसर है और आपके द्वारा अगर प्रयास क्या किया जाएगा?
मैं तो यही चाहूँगा कि अपने मोहल्ले के जो बच्चे हैं शिक्षा के क्षेत्र में काफ़ी पिछड़े हुए हैं। लोगों को बस ये बना हुआ है कि पढ़ के क्या करना है, पढ़ के क्या करना है। तो उनको बताना है कि पढ़ के हम बहुत कुछ कर सकते हैं, बहुत आगे जा सकते हैं और अपने मोहल्ले का विकास कर सकते हैं, अपने मोहल्ले का काम कर सकते हैं। और नौकरी के क्षेत्र में देखें तो हमारे यहाँ पे पूरे मोहल्ले में कोई एक ही दो की बंदे हैं जो सरकारी नौकरी कर रहे हैं। तो उनको ये बताना चाहूँगा कि मतलब शिक्षा आप पढ़ के बहुत आगे जा सकते हो, बहुत कुछ कर सकते हो, अपने मोहल्ले का विकास कर सकते हो, अपने गांव का विकास कर सकते हो और बहुत कुछ कर सकते हो अगर आप पढ़ लिख के आगे बढ़ोगे तो।
आज आपके मोहल्ले की बात करें, वार्ड 24 की बात करें, तो पेयजल की कोई समस्या है? अगर है तो आपके द्वारा क्या प्रयास किया जाएगा?
नहीं सर, वैसे देखा जाए तो हमारे जो यहाँ के चेयरमैन हैं वो लोगों की मतलब आठ साल से लगा के साठ साल तक उनके पास अगर डायरेक्टली जाके बात करें तो बंदा उनकी सुनता है और काम करता है। वैसे तो हमारे मोहल्ले में कोई ऐसी समस्या नहीं है पेयजल की, अगर होगी लोग कहेंगे कि हमारे यहाँ पेयजल की समस्या है तो हम पूरा प्रयास करेंगे कि उस समस्या का समाधान हो।
सड़कों की कंडीशन क्या है? अगर आपके द्वारा क्या प्रयास किए जाएंगे?
सर वैसे सड़कें देखी जाए तो हमारे यहाँ पे आज से पाँच साल पहले इतनी सड़कें नहीं थी और हमारे जो चेयरमैन बने थे घनश्याम जी सदावत, उन्होंने सीसी ब्लॉक वगैरह और अच्छे गार्डन्स, जहाँ पे ऐसी जगह थी जहाँ गंदगियाँ थी, बहुत सारी बीमारियाँ उत्पन्न होती थी, उन बीमारियों का निपटारा कर मतलब निपटाने के लिए उन्होंने उन जगहों पर ऐसे गार्डन बना दिया ताकि लोगों को किसी समस्या का समा, समस्या का सामना ना करना पड़े। बहुत अच्छा कार्य किया है उन्होंने अपनी कार्यकाल में। और अगर आप आगे भी उनको इस फील्ड में लेके आएंगे तो वो अपनी तरफ से पूरा प्रयास करेंगे कि मूंडवा नगर पालिका अपने आसपास की नगर पालिकाओं में सबसे बेहतर साबित हो।
जनता आपको क्यों चुने, क्या कारण रहेगा मतदान देने का आपको?
जनता जनार्दन है सर, वैसे तो देखा जाए तो वो मतलब जिनको उनको अच्छा लगेगा कि ये अपने लिए अच्छा कैंडिडेट है, अपने लिए कुछ कर सकता है, तो वो अपने अपना मत देकर मुझे विजयी बनाएगी। और वो अगर विजयी बनाएगी तो मैं उनके जितने भी सवालात है या उनके जितने भी मतलब मुझे चुनने के कारण है, उन सब पे सही साबित होऊंगा।
आपके सामने कितने उम्मीदवार हैं, अगर आप जीतते हैं तो उनके साथ आपका रवैया कैसा रहेगा?
सर वैसे देखा जाए तो मेरे सामने अभी वर्तमान में चार तीन कैंडिडेट हैं जो तीनों मतलब निर्दलीय से चुनाव लड़ रहे हैं। और मेरा रवैया यही है, मैं तो लोगों को यही कहना चाहूँगा कि राजनीति अपनी जगह है और भाईचारगी और व्यक्तिगत जो अपना व्यवहार है वो अपनी जगह है, उनको आप बनाए रखें और राजनीति के कारण उनको ख़राब ना करें, क्योंकि अपने को यही रहना है। राजनीति अपनी जगह पाँच साल में वापस राजनीति आ जाएगी, लेकिन अपना जो व्यवहार है उसको ख़त्म ना करके एक साथ मिलजुल कर आराम से चुनाव लड़े, किसी भी तरह का कोई भी भ्रष्टाचार ना करें।
जनता से क्या अपील करना चाहेंगे, क्या संदेश देना चाहेंगे?
जनता से मैं यही अपील करना चाहूँगा कि आप सही चुनें, अच्छा चुनें और अपने मत का सही उपयोग करें। अगर आप अपने मत का सही उपयोग करेंगे तो अपने मोहल्ले का विकास होगा, गांव का विकास होगा और अपना नाम होगा। बस यही बात है। धन्यवाद।
आज हमने बात की वार्ड संख्या 24 के उम्मीदवार, कांग्रेस से उम्मीदवार थे फिरोज जी। उन्होंने बताया कि वार्ड का चौमुखी विकास किया जाएगा, सड़कें, पेयजल, शिक्षा संबंधी विकास के कार्य किए गए। राज्य सरकार और केंद्र सरकार की योजनाओं को धरातल तक लागू किया जाएगा। ये तो आने वाला समय ही बताएगा इस वार्ड का मुखिया कौन होगा, किसकी बनेगी सरकार। तब तक के लिए देखते रहें DPK NEWS चैनल। मैं नरेश कुमार, कैमरा पर्सन दीपक शर्मा के साथ।